अगर आपने अपना YouTube चैनल बना लिया लेकिन आपको समझ नहीं आ रही आप अपने चैनल की category क्या रखें, अपनी वीडियो की category क्या रखें, हालांकि आपने छान मारे सारे ट्यूटोरियल आपको समझ नहीं आ रही, तो आज की वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए होने वाली है जिन्हें समझ नहीं आ रहा कि हम क्या करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इकरा कमर, आप देख रहे हैं अपना चैनल sister iqra qamar। आज दिन मुझे आपकी तरफ से क्यूरी रिसीव हो रही होती हैं गाय बगाए कि हम अपने चैनल की, अपने वीडियो की category कौन सी रखें, और आपने लेंथी लेंथी ट्यूटोरियल्स भी देख लिए, फिर भी आपको समझ में नहीं आ रहा कि आपके YouTube चैनल की category आखिर होगी क्या, क्योंकि ये डिसाइड करना ईजी होता है। ये मैं आपको टीच कर रही हूँ, आपको एक youtube सिखा रही हूँ, बता रही हूँ, तो ये एजुकेशन category में आएगा। और इसी तरह से गेमिंग चैनल के हवाले से ले लें तो वो ऑब्वियसली गेमिंग के हवाले से आएगा, लेकिन ऐसी category कुछ होती हैं जो आपकी समझ में बिल्कुल नहीं आती। तो यहाँ पर ट्यूटोरियल कोई इतना लेंथी नहीं होने वाला, एक मिनट में आप डिसाइड कर लेंगे कि आपके चैनल की category क्या होगी, क्योंकि हम youtube पर कोड की मदद से देखेंगे कि चैनल category आखिर देखते कैसे हैं। तो जल्दी से देखते हैं कि कौन सा कोड आप अप्लाई करने वाले हैं जो कि आपको मिनट में पता चल जाएगा। और हाँ, अगर आपके पास कंप्यूटर लैपटॉप नहीं है, आप मोबाइल यूज़र हैं, तो भी आपने परेशान नहीं होना, मैं आपको वहाँ पर भी गाइड कर दूंगी ताकि मोबाइल यूज़र भी तो परेशान ना हो। तो पीसी की स्क्रीन पर मैं आ चुकी हूँ, यहाँ पर आपको बताऊंगी, इसी चैनल से ही आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप अपने नीश के मुताबिक, अपनी चैनल category के मुताबिक सर्च करेंगे। तो मैं इनका चैनल ओपन कर लेती हूँ, नीटिंग विद जोनी। ये नेम से ही जाहिर हो रहा है कि नीटिंग के हवाले से है। वीडियोज़ में आ जाते हैं, ये इनके चैनल की category आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ, ये पर्सनली मैं किसी को प्रमोट नहीं करी किसी के चैनल को, तो ये जस्ट आपको समझाने के लिए। अच्छा, ये देखिए, हमने चैनल की category देख ली, ओके है। अब हमने सर्च करना है नीटिंग, ये वर्ड आप सर्च करेंगे अपनी चैनल की category के मुताबिक। अब जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देती हूँ नीटिंग, ये सर्च कर दूंगी, जस्ट आपने यही राइट करना है। हम देख लेते हैं बड़े चैनल्स इसी हवाले से इसी category में निकालेंगे। जैसे सबसे पहले चैनल हमारे पास ये आया है, तो मैं ये वीडियो ओपन कर लेती हूँ। अब हम मेक श्योर करेंगे कि ये चैनल, इस चैनल की वाकई में category नीटिंग के हवाले से है या फिर ये मिक्स कंटेंट तो नहीं डाल रहे। तो मैं ये भी देख लेती हूँ, पहले वीडियोज़ में जाएंगे, ये सारा चैनल इनका इसी हवाले से ही है। अच्छा, यहाँ पर ये चीज़ हमने देख ली। सबसे पहले हमने बड़ा चैनल सर्च करना है, फिर उसके बाद आपने क्या करना है, आपने उस चैनल की category के हवाले से वीडियोज़ देखनी है कि कहीं वो मिक्स कंटेंट तो नहीं डाल रहा। अब फिर तीसरे नंबर पर आता है, जब आप मेक श्योर कर लें कि वाकई में ये आपकी चैनल की category के बिल्कुल एग्जैक्ट है, तो आपने वीडियो ओपन कर लेनी है। अब यहाँ पर क्या करते हैं हम, राइट क्लिक। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझने की ये बात है, राइट क्लिक करेंगे, पेज सोर्स पर आप क्लिक करेंगे, शॉर्टकट की है इसका कंट्रोल प्लस यू। देखें, अब आपने ये चीज़ें देख के परेशान नहीं हो जाना। यहाँ पर आपने कोई टाइप नहीं करना अभी, आपने क्या करना है, कंट्रोल प्लस एफ। जैसे आप यहाँ पर राइट करेंगे, ऊपर देखें फाइंड इन पेज, ये चीज़ आपके पास यहाँ पर ओपन हो जाएगी। ये find mean search bar open हो जाएगी। अब आपने यहाँ पर लिखना है category.
आर वाई, क्योंकि माइक है तो मुझे मुश्किल हो रही है। तो अच्छा ये देखें, अब जैसे हमने वहाँ पर category लिखा, इस कोड में category वर्ड जहाँ पर भी पड़ा है उसने क्या किया है आपको दिखा दिया है। अब इतना नहीं, आपने क्या करना है, यहाँ पर एंटर करना है। एक बार हो गया एंटर, अब दूसरी बार हमने एंटर यही किया था। अब ज़रा यहाँ पर नोटिस करें, how to and style की category आपको इस चैनल ने शो कर दी है, इस कोड ने शो कर दी है। तो यहाँ पर आपको कुछ एक मिनट भी नहीं लगा तो हमने चैनल की category मालूम कर ली है। तो ये देखें इस तरह से इसने कर दी। अब ये ब्लैक में है, शायद आपको प्रोमिनेंट ना हो रहा हो, लेकिन मैं जूम करके दिखा दूँगी। अच्छा एक और चैनल भी देख लेते हैं इसी हवाले से, रैंडमली मैं चलें ये ओपन कर लेते हैं। ठीक है, मैंने ये वीडियो ओपन कर ली है, राइट क्लिक करूँगी, फिर से पेज सोर्स पर, अब मैं जल्दी जल्दी समझाऊंगी। और फिर अब आपने कंट्रोल एफ, वो देखें वो category वहाँ पे उसने दे दी है। अगर ना दे, क्योंकि हम राइट कर चुके थे इसलिए उसने खुद ब खुद दे दी। फिर आप यहाँ पर एंटर कर देंगे वन, ये देखें अब ये चीज़ भी आप नोटिस करें, वन हो गया। अब फिर से ये देखें यहाँ पर नहीं आई, दी सिलेक्टेड प्रीडिक्शंस, और इस तरह से कोड्स आ रहे हैं। फिर से आपने एंटर करना है और ये देखें यहाँ पे अब नोटिस करें ये टू हो गया। It's mean आप इस चैनल की category how to and style आराम से रख सकते हैं। तो आप कहेंगे ये एंड तो है नहीं, लेकिन ये एंड he है, क्योंकि कोड अप्लाई किया हुआ है, हमने कोड ओपन किया हुआ है, तो इसी वजह से वो कोड है। अच्छा मैं अब इसकी category आपको दिखा देती हूँ। चैनल में आती हूँ, सेटिंग में जाती हूँ और अब जाते हैं अपलोड डिफ़ॉल्ट्स, इस पर एडवांस सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे और अब आएंगे एजुकेशन। ये देखें category. अब क्योंकि मैं आपको टीच करती हूँ youtube के हवाले से और ट्यूटोरियल्स भी देती हूँ, तो इसलिए मैंने एजुकेशन रखी हुई है और ये category एजुकेशन ही है। ठीक है, अब डाउन एरो पर आप क्लिक करेंगे और अब यहाँ पर देखें how to and style, ये category आ गई। अब कोई मुश्किल नहीं हुई, आपको ये सिलेक्ट करने में कोई मुश्किल ही नहीं होगी। इसलिए कह रही हूँ आप अपने नीश के मुताबिक फाइंड करेंगे, फिर उसे रिसर्च करेंगे और फिर देखेंगे वाकई आपकी चैनल की category ये है या नहीं है। इसलिए मैं ये ट्यूटोरियल आपको बना कर दे रही हूँ ताकि आपको मुझसे क्यूरी क्या किसी से क्यूरी पूछने की ये ज़रूरत ही ना आए, नौबत ही ना आए। अच्छा ये तो बात हो गई अब पीसी के हवाले से आपको मैंने सारा गाइड कर दिया कि किस तरह से आप कर सकते हैं। अब जो पीसी यूज़र नहीं है, mobile एंड्रॉयड यूज़र हैं, वो क्या करें, वो कहाँ जाएं, तो वहाँ उनके लिए भी बताती हूँ आपको, इसी वीडियो में भी बताती हूँ ताकि आपकी कन्फ्यूजन वहाँ से भी दूर हो जाए। तो ये तरीका मैं आप, आपको दिखा देती हूँ mobile में। आपने सबसे पहले अपना mobile उठा लेना है, ये बेचारा सा मेरा mobile है। यहाँ पे मेक श्योर करें कि आपने youtube ऐप बिल्कुल यूज़ नहीं करना, बल्कि अपने mobile के ब्राउज़र में जाना है, इंटरनेट ब्राउज़र में, जो कि गूगल क्रोम तो हर mobile में होता है अवेलेबल।
तो वहाँ पर आकर आपने youtube सर्च करना है। तो ब्राउज़र है हमारा desktop मोड में ऑन हो चुका है। अब ये आपने किया कैसे है, अब ये आप पूछेंगे। थ्री डॉट पर आपने क्लिक करना है, मेक श्योर करें यहाँ पर और यहाँ पर ये देखें desktop साइट ये नज़र आ रही है आपको। यहाँ पर जैसे आप एंटर कर देंगे तो आपको ये चीज़ नज़र आ जाएगी, मीन desktop में कन्वर्ट हो जाएगा। तो रैंडमली मैंने यहाँ पर एक वीडियो ओपन कर ली है।
अब वीडियो का लिंक ऊपर सर्च बार में शो हो रहा होगा, उस पर आप जैसे ही टैप करेंगे तो वो लिंक गायब हो जाएगा। तो अब परेशान नहीं होना। तो सर्च बार के नीचे लिंक कॉपी करने का नीचे ऑप्शन आ चुका है, आप कॉपी पर टैप करें और ये कॉपी हो जाएगा लिंक। तो अभी अभी आपने यहीं पर ही पेस्ट कर देना है ऊपर सर्च बार में। अब ये एडिटेबल हो जाएगा, यानी आप इसमें कुछ भी एंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हमने कोड लिखना है, व्यू हाइफन सोर्स और कॉलन। मैं ये शो भी कर देती हूँ आपको ताकि अच्छे से समझ आ सके। तो यहाँ पर देखें जैसे हमने कंप्यूटर में ऑन किया था कोड, तो यहाँ mobile में भी शो हो चुका है, लेकिन इतना कोड है हम यहाँ पर कैसे तलाश करेंगे वो category. तो आपने ऊपर थ्री डॉट पर टैप कर देना है। अब स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आप फाइंड करेंगे वैसी चीज़ फाइंड इन पेज, जो कि वहाँ पर भी आपको शो हो रही थी desktop में। इस पर एंटर कर देंगे। अब देखिए आपके पास सर्च बार आ गई है, शो हो गई है। अब यहाँ पर हमने category राइट कर देनी है और मेथड वही सेम ही अप्लाई करेंगे। ये सर्च बटन आपको नज़र आ रहा है कीपैड में, इसे आप एंटर कर देंगे, टैप कर देंगे तो फिर से टैप करेंगे तो ये category आपको शो कर देगा। तो ये देखिए आपके सामने category उसने शो कर दी है। तो ये वीडियो टेक के हवाले से थी तो इसने टेक्नोलॉजी ही शो की है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी।
अब ये तो हो गया था कोड का तरीका, लेकिन यहाँ पर आप अब पीसी पे फिर से आएँ और आपको दूसरा तरीका बता देती हूँ। ये कोड वाला तरीका नहीं है। इसी हवाले से मैंने अब चैनल खोली है इस्लामिक, उसकी category अब देख लेते हैं। आपने करना क्या है, आपने इसके चैनल में आ जाना है।
तो चैनल के लिंक को आपने कॉपी कर लेना है।
गूगल पर आप अब सर्च करेंगे सोशल ब्लेड, यहाँ पर क्लिक कर देंगे
और उसी चैनल लिंक को आपने यहाँ पर आकर पेस्ट कर देना है। अब आप देखें यहाँ पर आपको वो रैंकिंग भी दिखा रहा है, एजुकेशन में रैंकिंग है, और यहाँ पर चैनल टाइप जहाँ पर दिया हुआ है यही चैनल category है जो कि है एजुकेशन। यानी आपको इस तरीके से भी मालूम हो जाता है कि कौन से चैनल की category आप क्या रख सकते हैं।
तो उम्मीद करती हूँ ये छोटा सा ट्यूटोरियल आपके चैनल के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। यहाँ पर वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, क्योंकि होप सो यहाँ पर मैंने पीसी यूज़र और mobile यूज़र तकरीबन सबकी क्यूरी भी सॉल्व कर दी और अब आप खुद ही मास्टर बन गए हैं, मिनटों में आप अपनी category पता कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दें इजाज़त, अल्लाह निगहबान।